ये हुजोम, ये जमावडा, ये हजारों की संख्या में इखटे हुए लोग, सोशल डिस्टेंसिंग की धज्यों को उड़ाता ये नजारा महराष्ट के मुंबई का है, ये लोग इसी धरती के हैं, यही जन में हैं, यही कमाते हैं और यही खाते हैं, लेकिन आज ये बेबस और बे सहारा हैं इनके दर्थ परिशानियों और मुश्किलों को सुनने वाले हामोश हैं बेबसी का ये आलम है कि एक अफवाह को सच मान कर जोला उठा बीवी बच्चों का हाथ थाम पैर मुंबई के बादरा स्टेशन पर पहुच गए इन में से कुछ को इतना भी नहीं माल भारत के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने लॉकडाउन को आने वाली तीन मैं तक के लिए बढ़ा दिया है इस हुजून के पीछे खड़ा पुलिस प्रशासन भी बेबस नजर आ रहा है कि कैसे इतने लोगों को समझाया जाए कैसे इनके दिलों को ये दिलासा दिया ज बच सकते लेकिन आखिर किसके कहने पर हजारों की संख्या में यहां मजदूर इखटा हुए किसके कहने पर ये अफवाह फैल आई गई कौन है वादरा के मजदूरों को गुम रहा करने वाला मास्टर माइंग तो आपको बता दे जिस शक्स ने मुंबई के बांदरा में य गिरफतार भी कर लिया है विने दूबे को नवी मुंबई पुलिस ने हिरासत मिलिया और मुंबई पुलिस को सौप दिया लॉकडाउन के बीच विने दूबे पर भीड को गुमरह करने का आरोब है विने दूबे चलो घर की और चले नाम का कैंपेंग चला रहा था अपने फेस्बुक पर शेयर किये गए पोस्ट में उसने अपनी टीम के बांदरा में होने की बात भी कही थी विने दूबे के साथ ही पुलिस ने एक हजार मजदूरों के खिलाफ वी एफ आयार दर्च की है दूबे के खिलाफ आयपीसी की कई धाराओं के तहट मुकदमा दर्च कर लिया गया है अब पुलिस ने बेशक मुंबई में हजारों मजदूरों पर केस दर्च कर लिया हो लेकिन बांदरा में जो हुआ वो होना ही था क्योंकि ना इन मजदूरों को खाने को मिल दहा है गाउं लोटने से मना किया जा रहा है सरकारी रहत सिर्फ काज़ी आकड़े है ऐसे में कोई सरकार कितने लोगों को मुफ्त खाना खिला सकती है और कब तक क्या कोई और विकल्प नहीं है इस पूरे मामने पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं साथ ही साथ हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना बिलकुल भी ना भूले शुक्रिया